Pragati Maidan टनल का उद्घाटन क्योंकि हुआ है और उसी दौरान संबोधन में प्रधानमंत्री मोदी ने और अपने एक्शंस के जरिए स्वच्छता का संदेश कैसे दिया, वो तस्वीरों में इस वक्त आप देखिए। टनल में एक बोतल पड़ी थी और गुटके का पाउच था और प्रधानमंत्री जब वहां से गुजर रहे थे, मुआयना कर रहे थे, टनल को देख रहे थे, इतनी खूबसूरत जो टनल तैयार की गई है, वहां जगह-जगह जो गंदगी पड़ी थी, ये देखिए अभी उन्होंने बोतल अपने हाथों में उठाई है और उससे पहले गुटके का पाउच था। ये दोनों अपने हाथ में उठाते उठाते हुए एक बड़ा संदेश, स्वच्छता संदेश प्रधानमंत्री मोदी ने कैसे दिया है, तस्वीरें इस वक्त आपके सामने हैं। और इन दोनों चीजों को उठाने के बाद प्रधानमंत्री ने इस कचरे को, इस कूड़े को डस्टबिन में डाला, यानी जो उसकी जगह है वहां इसको डाल दिया। टनल का मुआयना करने के दौरान सफाई का एक बड़ा संदेश प्रधानमंत्री ने कैसे दिया, कितनी सादगी के साथ दिया, वो आप देखिए। टनल में प्रधानमंत्री आपको नजर आ रहे हैं, प्रगति मैदान टनल जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री ने किया और कितनी खूबसूरत कलाकृतियां यहां उकेरी गई हैं। और उसी दौरान किनारे पे उन्हें गंदा पड़ा हुआ नजर आता है, एक गुटके का पाउच उन्हें नजर आता है और थोड़ा सा वो आगे की तरफ बढ़ते हैं तो अभी बोतल उठाएंगे, फिर उसको वो डस्टबिन में डाल देते हैं। रजनीश रंजन मेरे सहयोगी इस पर और ज्यादा जानकारी दे रहे हैं। रजनीश, इतनी सादगी के साथ इतना बड़ा संदेश स्वच्छता से जुड़ा हुआ प्रधानमंत्री मोदी ने दिया और जाहिर बात है जिन जिन ने ये तस्वीर देखी होगी वो संदेश सीधा उन तक पहुंचा होगा कि कैसे हमें स्वच्छता बनाए रखनी है।
आ, बिल्कुल देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आ, साफ तौर पर इस टनल आ, के उद्घाटन के मौके पर जो बातें कही हैं वो देशवासियों के लिए एक बड़े संदेश की तरह आ, तरह है। निश्चित तौर पर इससे आ, जो बहुत सारे फ़ायदे हैं वो प्रधानमंत्री ने गिनाए हैं, चाहे प्रदूषण कम होने का फ़ायदा हो, ट्रैफिक कम होने का फ़ायदा हो, लोगों के समय बचने का फ़ायदा हो, लेकिन इन सब के अलग प्रधानमंत्री ने जो बात कही है वो एक शानदार कलाकृति जो उन्होंने वहाँ पर देखी उसका प्रधानमंत्री ने वर्णन किया है और जिस उद्देश्य के लिए इस टनल को बनाया गया है उससे अलग एक सुझाव भी प्रधानमंत्री ने देश के लोगों के लिए।
नहीं, रजनीश आपको रोक रही हूँ, रजनीश आपको दो सेकंड रोक रही हूँ। इस इस टनल की महत्ता के बारे में तो देखिए हम बात कर ही रहे हैं, लेकिन अभी अभी जो तस्वीरें हम दिखा रहे हैं वो इस वक्त बहुत मायने रखती हैं। प्रधानमंत्री ने टनल में पड़ी हुई एक बॉटल को खुद उठाया और एक पाउच पड़ा था जो नीचे जाहिर बात है गंदगी नीचे वो कर रहा था। इन दोनों चीजों को प्रधानमंत्री उठाते हैं और उसके बाद इसे टनल में और टनल में जब वो मौजूद होते हैं वो जाते हैं डस्टबिन के पास और इन दोनों चीजों को डाल देते हैं। मेरा सवाल आपसे था कि एक बड़ा संदेश इतनी सादगी के साथ प्रधानमंत्री मोदी ने जो दिया है वो लाखों करोड़ों लोगों तक सीधे पहुंचा है।
आ, बिल्कुल, देखिए स्वच्छता की बात आपने की है, निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री का ये बड़ा संदेश है और देश में स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत प्रधानमंत्री ने की थी अक्टूबर 2014 में, 2 अक्टूबर से इसकी शुरुआत हुई थी और उसके बाद से लगातार प्रधानमंत्री इस तरह के जो उनके जेस्चर हैं, इस तरह का जो उनका अपीयरेंस है, वो हमने कई बार देखा है। अलग अलग जगहों पर उन्होंने खुद कचरा साफ किया है, खुद उन्होंने झाड़ू लगाया है और आज भी जो तस्वीरें वहाँ से निकल कर सामने आई है टनल की ओर से, निश्चित तौर पर पूरे देश के लोगों को, देश के करोड़ों लोगों को वो सीधे सीधे संदेश देना चाह रहे हैं कि सफाई और स्वच्छता देश के लिए, किसी व्यक्ति के लिए, किसी इंडिविजुअल के लिए कितना ज़रूरी है, चाहे वो किसी भी आ, आ,
और बिल्कुल रजनीश, देखिए ध्यान इसलिए भी रखना होगा क्योंकि क्योंकि अब इस टनल का इस्तेमाल बड़ी संख्या में लोग करने वाले हैं और बार बार हमने इस तरह के संदेश आते हुए देखे हैं कि आप सड़क पर कचरा ना फेंकें, कचरे की जो सही जगह है यानी डस्टबिन, उसको वहां डालें और प्रधानमंत्री मोदी वही करते हुए नजर आ रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका रजनीश। एक बार फिर से इन तस्वीरों का वर्णन करते हुए जमीन पर पड़ा हुआ कैसे कचरा उठाया प्रधानमंत्री मोदी ने। आगे बढ़ते हैं, खाली बोतल उन्हें नजर आती है, बेहिचक प्रधानमंत्री उसे उठाते हैं और फिर आगे उसको डस्टबिन में डाल देते हैं। टनल का उद्घाटन करने के साथ साथ स्वच्छता का संदेश प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से कुछ ऐसे दिया गया। स्वच्छता संदेश प्रधानमंत्री का ये, और रजनीश भी हमारे साथ जुड़े थे क्योंकि इस टनल की महत्ता को लेकर बार बार हम बात कर रहे हैं। ये टनल कितनी आसान सफर को बना देगी लोगों के जो रोज जाम में फंसते हैं, तकलीफों का सामना करते हैं, जो बढ़ता प्रदूषण स्तर है उसको ये कैसे कम करेगा, कितना हाईटेक और देखिए कितना सुंदर ये टनल बना हुआ है। ये तो तस्वीरों में बार बार दिख ही रहा है, लेकिन यहां से एक मैसेज प्रधानमंत्री ने सीधे दिया है उन लोगों को जो इस टनल का इस्तेमाल करेंगे, उन राहगीरों के लिए जो इस टनल को क्रॉस करेंगे, किसी तरह की गंदगी वो ना फैलाएं। ये एक बड़ा स्वच्छता का संदेश प्रधानमंत्री ने कुछ इसी तरह से दिया है। ये देखिए नीचे कचरा जो नजर आया प्रधानमंत्री को, बेहिचक प्रधानमंत्री ने उस कचरे को उठाया, अपने हाथ में लिया। अब देखिए वो थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और इसी दौरान वो ये भी देख रहे हैं कि टनल को कितना खूबसूरती से कलाकृतियों के जरिए तैयार किया गया है, सजाया गया है और फिर उन्हें एक खाली बोतल पड़ी हुई नजर आती है। इस बॉटल को भी प्रधानमंत्री पिक करते हैं, उठा लेते हैं और टनल में सफाई का ख्याल रखते हुए जमीन पर पड़ा हुआ कचरा उठाते हैं। अब जो दूसरी तस्वीर है उसमें प्रधानमंत्री के उल्टे हाथ में वो खाली बोतल भी नजर आती है। ये देखिए कुछ इसी तरह से इस बॉटल को पिक किया, उठाया प्रधानमंत्री ने और आगे की तरफ बढ़े और जो उन्हें डस्टबिन दिखा उस डस्टबिन में प्रधानमंत्री ने इस कचरे को डाल दिया। खुद उठाई है टनल में पड़ी हुई बोतल प्रधानमंत्री ने। तो इस तरीके की कई चीजें प्रधानमंत्री कई बार कर देते हैं जो चौंकाती भी हैं। बेहिचक कुछ चीजें ऐसी प्रधानमंत्री की तरफ से कर दी जाती हैं जो अपने आप में बहुत मायने रखती हैं, बहुत अहम होती हैं। और ये इसीलिए और ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि स्वच्छता अभियान प्रधानमंत्री ने जिस बड़े स्तर पर हमेशा से चलाया, बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज को जिम्मा सौंपा, स्वच्छता अभियान के ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर उनको चुना। कैसे स्वच्छता का संदेश प्रधानमंत्री ने अपनी सिर्फ बातों के जरिए नहीं, अपने भाषणों के जरिए नहीं, बल्कि अपने इन एक्ट्स के जरिए भी दिया। यानी खुद देखिए कैसे पड़े हुई गंदगी को, पड़े हुए कचरे को प्रधानमंत्री इस टनल के मुआयने के दौरान उठाते हैं और उसके बाद इसको डस्टबिन में डाल देते हैं। टनल का निरीक्षण करते वक्त सफाई का ये बड़ा संदेश इतनी सादगी के साथ प्रधानमंत्री ने दिया है जो लाखों करोड़ों लोगों तक निश्चित तौर पर पहुंचेगा, क्योंकि इस टनल का इस्तेमाल कई लोग करने वाले हैं। इस टनल को क्रॉस करेंगे, इस टनल से वो गुजरेंगे और क्योंकि बहुत हाईटेक तरीके से इस टनल को बनाया गया है, हर एक सुविधा, चाहे वो लाउडस्पीकर के, आ, माफ कीजिएगा, एक स्पीकर के माध्यम से दी गई हो, यानी किसी तरह का कोई अनाउंसमेंट हो वो इसमें कर सकता है। यहाँ एग्जॉस्ट फैंस लगे हुए हैं, कितनी सुंदर कलाकृतियां बनाई हुई हैं और भी इसकी बहुत इंपॉर्टेंस है, वो भी बरकरार रहे और ये टनल भी गंदी ना हो, खुद हर एक व्यक्ति इस टनल में सफाई का ख्याल रखे। प्रधानमंत्री मोदी ने यह सुनिश्चित किया कि वो संदेश भी जाए लोगों तक। ये देखिए एक बार फिर से ये तस्वीरें बार-बार दिखाने का मकसद ये है कि लोगों तक ये जेस्चर प्रधानमंत्री मोदी का पहुंचे और जब वो इस टनल का इस्तेमाल करें तो सफाई का भी ख्याल रखें, जैसे प्रधानमंत्री मोदी ने खुद किया।